Hello friends, I am Apriti, welcome back to our channel Plantss Space. आजकल आपने देखा हम गार्डन में बहुत सारा काम कर रहे हैं जिसमें रिपोर्टिंग है, Plantss की कटिंग है। ऐसा इसलिए क्योंकि आने वाला मौसम गर्मियों का है और गर्मियों में पॉट्स में लगे हुए Plant स्ट्रेस में रहते हैं क्योंकि थोड़ी सी जगह होती है। अगर आप प्री केयर नहीं करेंगे तो Plantss फिर अच्छी ग्रोथ भी नहीं करेंगे, रिजल्ट अच्छा नहीं मिलेगा, उसकी फ्लावरिंग अच्छी नहीं होगी। इसीलिए फरवरी में काम करना ज़रूरी होता है। और आगे उसके मौसम जो आता है वो रेनी सीज़न होता है। रेनी सीज़न तो वैसे भी Plantss के लिए अच्छा होता ही है, तो उसमें ज़्यादा देखभाल नहीं करनी होती। तो हमारे काफ़ी व्यूअर्स ये सोचते हैं कि शायद गार्डनिंग बहुत ही बड़ा काम है और उसके लिए हमें बहुत मेहनत करनी है, तो ऐसा नहीं है। आप कुछ ऐसे Plantss भी लगा सकते हैं जिसमें आपको बहुत कम देखभाल करनी पड़े, बहुत कम देखभाल में आपको अच्छे फ्लावर्स भी मिल जाएं गार्डन में। उनमें बहुत से Plantss हैं, जैसे कि इंडोर Plantss भी उसमें कुछ आ जाते हैं, कुछ इस तरह के जैसे स्पाइडर Plant है, वांडरिंग ज्यू Plant है या पोर्चुलाका है, पर्सलेन है, वो सभी बहुत कम केयर में ग्रोथ कर जाते हैं और अच्छे से आपके गार्डन को डेकोरेट भी करेंगे। और उनमें ही आता है एक जरबेरा का पौधा। ये है जरबेरा और इसके ढेर सारे फ्लावर्स आप देख रहे हैं। ढेर सारे इसलिए क्योंकि मोस्टली लोगों के गार्डन में जरबेरा में एक फूल आएगा, दो फूल आएंगे, तीन फूल आएंगे, लेकिन आप देखिए एक साथ पांच फूल खिले हुए हैं और कलियां भी अभी आपको दिखाएंगे। और कुछ फ्लावर्स खिल के सूख चुके हैं तो उसकी जो ड्राई स्पाइक है उसको हमने हटा दिया और नीचे से इसमें देखिए बहुत सारी फ्लावर बर्ड्स आ रही हैं। तो मुझे जरबेरा बहुत ज़्यादा पसंद इसलिए है क्योंकि ये बहुत कम देखभाल में आपको बहुत अच्छी फ्लावरिंग देता है, क्योंकि ये लगातार मल्टीप्लाई होता रहता है और जब एक से ज़्यादा पौधे बन जाते हैं तो इसमें एक साथ एक साथ बहुत सारे फूल खिलते हैं। अब देखिए इसमें चार पांच फूल तो पहले ही खिले हुए हैं और चार पांच कलियां इसमें नीचे से निकल कर आ रही हैं। और केयर इसकी कोई खास नहीं है, इसको हम बाहर भी नहीं निकालते हैं पॉट से, ऐसे ही मिट्टी को साइड साइड से हम गुड़ाई करके खाद दे देते हैं, जो कि अभी आपको दिखाएंगे किस तरह से। और सर्दियों में हमने ये Plant आपको दिखाया था जिसमें हमने इसकी पत्तियों के बारे में बताया था, क्योंकि काफ़ी व्यूअर्स के कमेंट्स आते हैं पत्तियां काली पड़ रही हैं, इसकी ब्लैक हो रही हैं, तो उसमें कोई परेशानी की बात नहीं है, वो सर्दियों में ऐसा हो ही जाता है। तो अभी हम पहले इसके फर्टिलाइज़र ऐड करते हैं। मिट्टी में ऊपर से हमने इसमें दो तीन मुट्ठी साइड साइड से गोबर की खाद मिला दी है। आप गोबर की खाद, वर्मी कंपोस्ट कुछ भी ले सकते हैं। और उसके बाद किसी भी शार्प टूल से, जो नुकीला कोई भी आपके गार्डन में टूल हो, उससे आप गुड़ाई कर दीजिए, यानी इस खाद को मिट्टी में मिक्स कर दीजिए। उससे क्या होता है, फर्टिलाइज़र अपना काम जल्दी करता है, क्योंकि अगर लेयर प्लेन हो जाती है, यानी जो इसका सरफेस है वो अगर आप गुड़ाई नहीं करेंगे तो उसमें जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो प्रॉपर जा नहीं पाते जब हम वाटरिंग करते हैं तो। और मिट्टी की गुड़ाई अगर करते रहेंगे तो फ्रेश रहती है सॉइल, उसमें कोई भी फंगल अटैक होने का डर कम रहता है और जो फर्टिलाइज़र हम दे रहे हैं या पानी हम दे रहे हैं पौधे में, वो अपना काम पूरी तरह से कर पाता है।
इसीलिए मिट्टी की गुड़ाई करना एक हफ्ते में एक बार Plantss में ज़रूरी होता है। इससे ओवर मॉइस्चर भी नहीं होता है सॉइल में। मान लीजिए आपने ज़्यादा पानी दे भी दिया है तो वो सारा एवोपोरेट हो जाएगा, यानी जब उस पर धूप लगेगी वो सारा पानी ख़त्म हो जाएगा, उड़ जाएगा वो। तो इसीलिए मिट्टी की गुड़ाई पौधों में करना बहुत ज़रूरी है। अब हम जितनी भी इसकी बेकार लीव्स हैं उन सभी को कट कर देंगे। जितनी भी ब्राउन लीव्स हैं या थोड़ी कट फट गई हैं, क्योंकि ओले भी गिरे थे, क्योंकि अब इसका ग्रोइंग सीज़न है और इसमें नई नई हरी हरी पत्तियां आपको दिखाई दे ही रही होंगी जो ऊपर की तरफ बन रही हैं। फूल भी हैं, नई पत्तियां भी आ रही हैं, न्यू ग्रोथ है। तो इस तरह से हमारा Plant काफ़ी अच्छी ग्रोथ कर रहा है। इसको बाहर निकालने की भी हमें ज़रूरत नहीं पड़ी, यानी रिपोर्टिंग करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ी। तो इस तरह के जो Plantss होते हैं उसमें आपको एक्स्ट्रा केयर भी नहीं करनी, बार बार रिपोर्टिंग भी नहीं करनी, फ्लावरिंग भी आपको मिलेगी, अच्छा रिजल्ट मिलेगा बहुत कम देखभाल में। साल में तीन चार बार मिट्टी की गुड़ाई करके आप काउडंग या वर्मी कंपोस्ट जो भी आपके पास खाद है वो आप दे देंगे, आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। लिक्विड फॉर्म में भी फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। बस एक बात का ध्यान रखें, कोई भी ऐसी चीज़ नहीं डालनी है इसमें जिससे फंगस लगे, क्योंकि जरबेरा फंगस के कारण ही ख़त्म होता है। बहुत से लोगों का मिट्टी में ओवर मॉइस्चर हो जाए उससे भी फंगल अटैक हो जाता है, तो इस बात का आप ध्यान रखिए। केले के छिलकों का खाद भी अगर आप दे रहे हैं उसको अच्छे से डाइल्यूट करके भी आपको देना है, नहीं तो इसमें फंगल अटैक हो सकता है। इस Plant के लिए मिट्टी में हल्की नमी रखिएगा, धूप कम से कम तीन घंटे की, ज़्यादा से ज़्यादा फुल डे सनलाइट, और फर्टिलाइज़र तो हमने बता ही दिया। फिर भी अगर कुछ समझ नहीं आता है कभी भी आप हमसे पूछिए, हम आंसर करने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you.